नमस्का दोस्तों मैं कृष्णा लोधियाल फाइनेंशल अडवाइजर आज के इस इन्फोर्मेटिव वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एलाइसी कॉम्बो प्लान का 30 एपिसोड याने की 30 एपिसोड इससे पहले मैं 29 कॉम्बिनेशन प्लान विद कम्प्लीट प्लान डेटेल्स के साथ मैं पूरा प्रेजेंटेशन एक्स्प्लेन कर चुका हूँ अगर आपने वो नहीं देखा तो आई बटन पर जा करके उसकी पूरी प्लेलिस्ट और डिस्क्रिप्शन में उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने डाल दिया है आप वो सभी वीडियोज चेक आउट करिये ताकि आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइन्स को वो वीडियोज शेर कर पाएं या वो पोस्टर शेर कर पाएं या फिर वो कॉंसेप्ट आप शेर कर पाएं और कॉंबिनेशन प्लान बेच पाएं आज की इस वीडियो में मैं happy retirement plan के बारे में बात करने वाला हूँ जिसमें डाई लाख सवा दो लाख रुपे के आसपास अगर सालाना मातर 15 साल के लिए आप अपने client को जमा करवाते हैं तो आप अपने client को तीन लाख रुपे की yearly pension पूरा tax free pension next 35 सालों तक के लिए arrangement कर सकते है ये एक long term investment planning रहेगा जो secured saving scheme के अंतरकत आता है 35 लाख रुपे का FD उसके परिवार के लिए अलग से रहेगा जो उसके बाद उसके आने वाले next generation के लिए अलग से अविलेवल रहेगा इतना ही नहीं इस plan में मैंने 25 लाख रुपे का cancer cover का protection भी अलग से किया हुआ है इसी premium में और ये जो 2,25,000 रुपे का yearly premium की बात हो रही है ये पूरा 15 साल के रिए पूरा payment 2,25 नहीं होगा थोड़ा सा कम भी होगा तो यहां पर मैं आपको अपने excel sheet पर लेकर के जाता हूँ और एक cash flow आपको मैं दिखा देता हूँ यहां पर cash flow में कैसे ये plan काम करता है आपको step by step देखना है ताकि आप अपने client को उसी flow में उसी तरीके से explain कर पाएं जिस तरीके से यहां पर लिखा हुआ है यहां पर आप year देख रहे होंगे 2022 से लेकर के यह policy पूरा 100 year की policy होने वाली है तो 2022 तक यह policy continue रहेगी इसमें कब कैसे क्या premium रहेगा वो आप देख लीजए average मैंने जो age ली है client की वो मैंने 30 साल की age ली है और 30 साल से लेकर के यह policy holder को जो coverage देगा पूरा 100 year के लिए देगा यानि कि लगबख 70 साल के लिए यह plan उसको मिल जाएगा राइट उसके बाद अगर यहां पर हम देखें premium मैंने आपको मात्र 15 साल की premium की बात करी है लेकिन यहां पर आपको दिख रहा होगा 2,16,000 पहले 2,21,000 फिर 2,16,000 ऐसा करके premium आपको दिख रहा होगा 15 साल के लिए उसके बाद में आपको 71,000 और फिर भी नेचे बहुत सारा payment आपको दिखाय दे रहा होगा यह payment आपको देना ही नहीं है यह वाला payment जो मैं highlight कर रहा हूँ यह client को pay नहीं करना है यह क्यों कैसे pay नहीं करना है उसके लिए आपको वीडियो last तक जरूर देखना होगा अगर हम natural death की बात करें अगर client policy लेता है तो कौन से साल में कितना risk coverage इसके nominee को मिलेगा वो step by step आप year by year देख सकते हैं 45,000,000 रुपे से लेकर के client को जो risk coverage मिल रहा है normal death की condition में 64,000,000 तक मिल रहा है और 35,000,000 का फिर lifetime coverage मिल रहा है अगर accidental claim की बात करें तो client को एक huge risk coverage मिल रहा है लगबग 80,000,000 रुपे का from day one और ये जाता है एक करोड तक उसके बाद में अगर returns की बात करें तो यहाँ पर client को हर साल average 3,000,000 रुपे का return में देने वाला हूँ कैसे उसके बारे मैं भी बताऊंगा detail में इस policy में अगर policy holder कल को अगर policy को surrender करना चाहे तो वो surrender भी कर सकता है और अगर वो कल को loan लेना चाहे तो वो loan भी ले सकता है loan का amount भी मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ year by year आपको loan का amount exact देख रहा होगा दूसरे साल के बाद ही policy holder loan और surrender के लिए eligible हो जाता है दोस्तो अब हम इसके main plans की बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से plan मैंने mix किये हैं तो आप pen and piece of paper ले लिजिए ताकि आप note कर पाएं पहला plan मैंने लिया है 915 LIC G1 आनन पॉलिसी आप सभी को पताई होगा अपने आप में एक बहतरीन policy है lifetime coverage देने के लिए 30 साल की एज 18 लाख रुपे का मैंने समश्योड लिया है 15 साल का मैंने यहाँ पर duration लिया है policy का और जिसम premium भी 15 साल जमा होगा yearly premium, total premium, total return आपके सामने है लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली यह है कि यहाँ पर इसका जो maturity आपको मिल रहा है 35 लाख रुपे इसको आपको 10 साल के settlement option में देना है दोस्तों कितने साल का? 10 साल का उसके बाद जब आप इसको 10 साल का settlement period दे दोगे तो आप यहाँ पर आ जाईए यहाँ पर average तीन लाख सत्ताउन हजार रुपे का yearly पे आउट उसको मिलने लगेगा हाला कि इसमें नेचे और भी policies हैं वह मापको अभी पहले policy हैं बता देता हूँ फिर बताऊंगा कौन सा premium कहां सा debit करना है उसके बाद दूसरा plan जो हमने लिया है फिर से 915 table ली है 10 लाख रुपे का समशोड लिया है 25 साल का duration लिया 25 साल का ही premium जाएगा लेकिन यहां पर जो maturity आईगी लगभग 32 लाख रुपे की उस maturity को मैं 10 साल के लिए फिर से settlement option में डाल दूँगा क्योंकि मुझे हर साल cash flow देना है client को right तीसरा plan जो मैंने यहां पर लिया है वो plan भी मैंने 915 जीवन अनन लिया है साथ लाख रुपे का समशोड लिया है 35 सालों के लिए जिसका maturity का amount मैं 15 सालों के लिए settlement option में डाल दूँगा क्योंकि मुझे हर साल cash flow देना है last but not the least यहां पर मैंने cancer cover का plan भी add किया है इसके बारे मैं अभी थोड़े देर में बताऊंगा पहले मैं आपको first plan के बारे में बताता हूँ जो 18 रुपे का जीवन आनन प्लान लिया है उसकी जो majority आ रही है अब इन तीनों प्लानों का जो premium आ रहा है आप देखिए 35 सालों का plan है total जो duration पे करना है इसलिए यहां पर premium आपको पूरा 35 साल का premium आपको दिख रहा होगा हाला कि reducing है लगकिन मैंने client को आपको बोलना है क्या उसको 15 साल तक ही premium देना है तो फिर 15 साल के बाद इस premium को कौन जमा करेगा जो 71,000 वाली आ रही है उसको हम कैसे करेंगे हमें जो यहां पर return आ रहा है 3,77,000 रुपे इसमें से हम यह 71,000 रुपे माइनस कर देंगे दोस्तों अगर हम इसको माइनस करेंगे इसको अगर हम माइनस करेंगे तो यहां पर average 3,000,000 रुपे के आसपास 2,80, 2,90 जो भी मिलेगा average मैंने 3,000,000 रुपे का pension लिखा है वो कैसे अभी मैं नीचे आपको बताऊँगा तो यह पैसा उसको देना नहीं है इसी premium से इसको knock-off कर देना है बाकी पैसा client को return कर देना है as a retirement fund यह होगा 10 साल तक 10 साल तक यह करेंगे आप उसके बाद में 3,24,000 रुपे का return आने लगेगा और उसको सालना 26,000 रुपे का payment देना है तो 3,77,000 मैं से आप 26 माइनस कर दीजिए बाकी तीन लाग 24 मैं से 26 माइनस कर दीजिए तो average दो ठानबे लगबग average तीन लाग रुपे का पिर जो pension है वो आप उसको दे पाएंगे और उसके बाद में 25 साल बाद तो 30 साल बाद तो ये premium जीरो ही हो जाता है फिर तीन लाग 21,000 रुपे का एक huge amount as a pension उसको हर साल मिलेगा ये जो settlement आपको करना है कौन कौन सी policy यहां पर हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं अब इसमें एक बाद ध्यान देने वाली ये है आपको पहले प्लान में 10 साल का दूसरे प्लान में 10 साल का तीसरे प्लान में 15 साल का settlement option देना है अब दोस्तों यहां पर होगा क्या cancer cover वाला policy जो मैंने add किया है इसका बहुती nominal premium होता है 25 लाख रुपे के लिए मात्र लगभग 5000 रुपे का सालना payment है आपको बोलना यह है कि सर इसी प्लान में आपको 25 लाख रुपे का cancer cover मिल रहा है भगवान नगरे कल को policy duration के बीच में आज से 30 सालों के अंदर कभी भी अगर आपको cancer हो जाता है तो उस condition में आपके nominee को अगर stage 1 में अगर आपको cancer diagnose होता है तो आपको summer short का 25 परसंट यानि कि जो होता है लगभभग 6,6 लाख रुपे के असपास वो amount आपको दे दिया जाएगा और आने वाले 3 साल का premium cancer cover का आपका माफ कर दिया जाएगा लेकिन अगर cancer diagnose हो जाता है second stage या major stage में तो उस condition में आपको पूरा का पूरा 25 लाख जो कि summer short का 100% होता है वो आपको pay कर दिया जाएगा जिससे कि आप अपना cancer का treatment करा पाएगे और इतना है नहीं सर आपको आपकी cancer cover का सारा का सारा भुश्य का premium जो 5000 रुपे सालाना है वो सब माफ हो जाएगा और इसके अलावा इतना है नहीं इसमें आपको 25 लाख रुपे का 1% जो बनता है 25,000 रुपे वो हर महिने हर साल नहीं बोल रहा हूँ हर महिने 10 साल तक आपको मिलता रहेगा हर महिने without making any payment तो इस condition में आप एक बहुत बड़े critical बीमारी से लड़ने के लिए आप एक तरीके से secure हो गए हैं बहुत ही nominal premium में तो यह है LIC का retirement plan जहां पर हमने 3-4 प्लानों को combine करके उसको 35 सालों के लिए हमने उसको 3-3 लाख रुपे का जो है हमने उसको return दिया यहां पर आप देख सकते हैं average जो निकल के आ रहा है तीन लाख बतीस जार रुपे के असपास उसको हम सालना pension दे रहें बट average हमने तीन लाख रुपे हम बान के चल रहे क्योंकि हमको कुछ पैसा यहां पर premium में भी उसको knock-off करना है right so that's all for today I hope you found this video informative और इसका poster में telegram पे भी और इस video की description में भी link के माध्यम से दे दूँगा जहां पर आप उस link पे click करके इस poster को download कर सकते हैं और अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को share कर सकते हैं जितने लोगों को आप share करेंगे उतनी leads आपको आएंगे तो आप उनको इस plan के combination बना करके बेच सकते हैं आप दोनों का फायदा कैसे होगा as insurance advisor आपका एक ही customer को आप चार policy आप दे पाओगे आपका number of policies का target भी meet हो पाएगा और client के लिए बहुत ही benefit यह हो जाएगा कि वो premium कल को टुकडों में पे कर सकता है उसको पूरा insurance खतम करने की जरूत नहीं पड़ी कि अगर कोई financial crunch आता है दूसरा client को यहाँ पर हर साल cash flow हम दे पा रहे हैं यह खटा अगर वो लेना चाहेगा तो यह खटा तो मिल ही जाएगा वो तो by default option है लेकिन अगर उसको pension में जिये तो pension का provision करने के लिए यह बहुत ही बड़ीया प्लान है thank you so much for watching this video let's meet on another informative video by the time signing off thank you so much have a wonderful day